नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है राहुल और आपका स्वागत है हमारे चैनल अर्थ हैल स्पेस पर आज की वीडियो बहुत नॉलेजेवल है और हो सकता है कि जिन्दगी में कहीं न कहीं आपके काम भी आ जाए इस दिए वीडियो को पूरा देखेगा तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो दोस्तो दिमाग में आने वाले विचार दो तरह के होते हैं एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव पॉजिटिव विचार आपको खुशी और उर्जा से भर देते हैं और नेगेटिव विचार आपको निराशा और तनाव के समुंदर में डुबो देते हैं कई कोशिशों के बाद भी आप अपने दिमाग में आने वाले इन नेगेटिव विचारों को रोकने में सफल नहीं हो पाते और इसके चलते आपकी निराशा और तनाव और भी ज़्यादा गहरे हो जाते हैं रिसर्च बताती है कि रोजाना हमारे दिमाग में आने वाले विचारों की संख्या करीब 60,000 होती है और इन में से 80% नेगेटिव विचार ही होते हैं जो हमारे जीवन को बहुत परभावित करते हैं और हम इन से अंजान अपने जीवन की मुश्किलों का जिम्मेदार भागय को मान लेते हैं जब कि इसके लिए जिम्मेदारी तो हमारे दिमाग की है और अपने दिमाग की विचारों को कंट्रोल करना हमारे अपने हाथ में है ऐसे में ये जानना पहली जरूरत है कि आखिस दिमाग में नेगेटिव विचार आते ही क्यों है और इतनी कोशिशों के बाद भी इनका आना थमता क्यों नहीं इसका एक मेंन रीजन बीते कल का अफसोस करना है बीते समय में कई बार जाने अन जाने में कुश ऐसी गलतियां हो जाती है जिन पर आपको आज भी अफसोस है ऐसे में जब भी उन बुरे अनवबों जैसी सीटी आपको वर्तमान में दिखाई देती है तो आप भूल जाते हैं कि वो समय बीत चुका है और उससे जुड़ा पश्टावा आपको निराश और बेचैन बना देता है इसलिए उसे एक ख्याल से जुड़े धेरो नेगटिव विचार आपकी दिमाग पर हमला कर देते हैं इससे शुटकारा पाने का यही एक तरीका है कि आप अपनी बीती गलतियों को ना दोहराने का वादा खुद से करें और अपनी उन बूलों से सीख लेकर आगे बढ़ने का लगातार परियास करें बीती बातों के इलावा वर्तमान और आने वाले कल का डर भी हमारे मन में नेगटिव विचार पैदा करता है उन चीजों और हलातों का डर जिनके बारे में आप कुछ भी नहीं जानते और चाह कर भी नहीं जान सकते आने वाले कल के लिए थोड़ा विचार करना ठीक है लेकिन उसके बारे में सोच सोच कर डरना नेगटिव विचारों को खुला अमंतरन देने जैसा है दोस्तों निराशावादी महाल में रहना भी नेगटिव विचारों का एक में जीजन है जैसा महाल आप खुद को देंगे वैसे ही विचार आपके दिमाग में चलते रहेंगे जब आपके आसपास ऐसे लोग होते हैं जो सिर्फ कमियन निकानना जानते हैं हर बात के नेगटिव साइड पर ही जोर देते हैं आपको प्रेडित करने की बजाए आपका मनुबल कमजोर बनाते हैं तो ऐसे लोगों और ऐसे महाल के बीच रहकर पॉजिटिव विचारों की कलपना कैसे की जा सकती है इसलिए अपने दिमाग में आने वाले अंगिनित नेगटिव विचारों के लिए अपने दिमाग को कोशने की बजाए अपना महाल बदलिए और ऐसी संगत चुनिए जो हर सिती में आपको पॉजिटिव रास्ता दिखाए और आगे बढ़ते जाने की प्रेना से भर दे असफलता से बार बार सामना होना आप भले ही अपनी तरु से पूरा परियास करते हों लेकिन फिर भी आपको असफलता का ही सामना करना पड़ा है वो भी कई बार ऐसे में ठक कर निराश हो जाना सभाविक है और निराशा की इस सिती में नेगेटिव विचारों का आपके दिमाग में दौरना भी एकदम समाने ही है इस निराशा के दौर को लंबे समय तक रखने की बजाए आपको जरूरत है कि फिर से खड़े होने की और नए सिरे से शुरुआत करने की इस बार अपनी कम्यों को सुधार कर फिर से जुट जाने की क्योंकि आप जानते हैं कि परियासी सफल होते हैं शुरुआत में पॉजिटिव बने रहने में आपको थोड़ी मुश्किल जरूर होगी जिसे असान करने के लिए आप कुछ ऐसे बाहरी सादन अपने पास रखिए जो आपको पॉजिटिव इटी से भर सकें चाहे वो आपके ऐसे दोस्त हों जो आपकी कबिलियत पर युकीन रखते हों या फिर प्रेरना से बरे ऐसे और वीडियोस दोस्तों अमीद है ये वीडियो आपके किसी काम आई होगी ऐसे ही और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि किसी और के भी काम आ सके मैं बिलूँगा ऐसे ही किसी और इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए जैहन बंदे माकरम